उन्होंने आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का इस्तमाल किया है, उन्होंने बेहतरीन फीकंड माइंड्स का इस्तमाल किया है, तो मरियम और अरंजेब आप कहा हैं, आप मुझे नजर नहीं आ रही, मरियम और अरंजेब, I must tell you that you've done a stellar job, we are super duper proud of her. मैं एक बात कहकर फिर दावत दूँगी President PMLN को, ये जो तराना अभी हम launch करने जा रहे हैं, ये तराना सिर्फ तराना नहीं है, इसमें Muslim League Noon की, नवाश शरीफ साब की और जमाद की सियासी उतार चड़ाओ की ये कहानी है, जो के बहुत हैं, आज मैं उसकी बात नहीं करना चाहती, क्योंके बात लंबी हो जाएगी, लेकिन एक बात मैं जरूर कहना चाहती हूँ, आज नवाश शरीफ साब का जो मुखालिफ है, वो भी नवाश शरीफ के रास्ते पर नजरे लगा के बैठा, उसको पता है, पईया चलेगा इन्शाला ताला, और ये जो तराना है, ये आपको बताएगा, कि जब नवाश शरीफ का नाम आपके जहन में आता है, तो क्या तस्वीर उभरती है उसकी, और ये आजजी से मैं कहना चाहती हूँ, कि नवाश शरीफ को बनाने वाले, मिटाने वाले, कई आ देखेगी कि नवाश शरीफ का एक अरूज, पाकिस्तान का एक और अरूज, इन्शालला ताला हम देखने जा रहें कि सक्तूबर को, और मैं अब दावत दूँगी, एक मिनिट, आप लो प्लीज, आप मोशी से बात सुने, मैं MSF को शाबाश देती हूँ, मैं यूथ विंग को शाबाश देती हूँ, मैं, very good, मैं खवातीन विंग को शाबाश देती हूँ, मैं माइनॉरिटी विंग को शाबाश देती हूँ, जितनी बड़ी ये ताकत मुस्लिम लीग नून के पास है और अब माशाआलला डिसिब्लन के साथ और गनाईज रे अब मैं उनको दावत देना चाहूंगी जिन्होंने नवाश शरीफ सहब का बाजू बन कर उनकी स्ट्रेंथ बन कर जिस तरह मुश्किल हालात में नवाश शरीफ सहाब का पर्चम बुलंद रखा और बतौर सदर भी बतौर भाई भी जिस तरह से वफा उन्होंने अपने काईद अपने भाई के साथ ने भाई मैं मिस्टर प्रेजिडंट जरा इदर देखें प्लीज मैं आपको पीमल एन की तरफ से सलाम पेश करना चाहते हैं और अंकल मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि जो वफा आपने अपने भाई के साथ निभाई है 21 अक्तूबर आपकी उन वफाउं की समर का दिन है तो आप से बेतर आज इस हॉल में कोई मौजूद नहीं है जो इस तराने को लॉंच करें सर आप प्ली स्टेज पर आए बहुत बहुत शुक्रिया पाकिस्तान जिन्दाबाद आप लोग सब बैठे सब बैठे प्लीज थैंक यू सब बैठे तराना लॉंच होने से पहले मेरे साथ नारा लगाएं नवाज शरीफ